हेलो दोस्तों, bihar daroga pt exam के रिलेटेड बहुत ही बड़ी अपडेट आई है। जैसा कि आप सभी को पता है कि bihar daroga का pt exam 5 दिसंबर को संभावित है, लेकिन अब bihar daroga का pt exam 5 दिसंबर को भी होना मुश्किल है। यहां तक कि 2021 में bihar daroga का एग्जाम होना अब मुश्किल है। आखिर मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, तो चलिए आप लोगों को अपडेट के अनुसार बताते हैं कि bihar daroga का pt exam 2021 में होना मुश्किल क्यों है, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा बस देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं कि अभी अभी यानी कि 18 अगस्त शाम सात बजकर पाँच मिनट पर हिंदुस्तान न्यूज के माध्यम से ये अपडेट दी गई है, जिसमें कहा जा रहा है कि बिहार पुलिस दरोगा सार्जेंट भर्ती परीक्षा की तारीख बदलेगी। बिहार पुलिस में दरोगा और सार्जेंट के 2213 पदों के लिए 5 दिसंबर को प्रस्तावित प्रारंभिक लिखित परीक्षा की तारीख बदलेगी। बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग ने पंचायत चुनाव की घोषणा के बाद नई तारीख पर मंथन शुरू कर दिया है। संभावना है कि अब प्रारंभिक लिखित परीक्षा दिसंबर के आखिरी या जनवरी में आयोजित की जाएगी। बिहार में पंचायत चुनाव के लिए तिथि की घोषणा कर दी गई है। 24 सितंबर से 12 दिसंबर के बीच 11 चरणों में मतदान होना है। दरोगा सार्जेंट की प्रारंभिक लिखित परीक्षा के लिए पहले 5 दिसंबर की तारीख तय कर दी गई थी। पंचायत चुनाव की वजह से अब यह मुमकिन नहीं है। परीक्षा में बड़े पैमाने पर सुरक्षा इंतजाम की आवश्यकता होती है। पुलिस बल के पंचायत चुनाव में व्यवस्था के चलते इसमें दिक्कत होगी। सूत्रों के मुताबिक प्रारंभिक लिखित परीक्षा अब 26 दिसंबर या फिर जनवरी में किसी तारीख पर आयोजित की जा सकती है। इंतजार बढ़ेगा। पंचायत चुनाव के चलते 5 दिसंबर को अब नहीं होगी लिखित परीक्षा। बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग अब नई तारीख पर कर रहा है विचार। दिसंबर के आखिरी या जनवरी में ली जा सकती है प्रारंभिक लिखित परीक्षा। वर्ष 2020 में पुलिस के अधीन दरोगा और सार्जेंट के 2213 पदों पर बहाली के लिए विज्ञापन जारी किया गया था। दरोगा के उन्नीस सौ अंठानवे और सार्जेंट के 215 पद के लिए करीब सवा छह लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। अभ्यर्थियों की बड़ी तादाद के चलते बड़े पैमाने पर सेंटर के इंतजाम करने होंगे। तो पंचायत चुनाव के कारण bihar daroga का pt exam अब 5 दिसंबर को नहीं लिया जाएगा। संभावना है कि 26 दिसंबर को एग्जाम हो सकते हैं, नहीं तो आपका जनवरी 2022 में एग्जाम लिया जाएगा। तो ये bihar daroga pt exam का इंतजार करने वाले कैंडिडेट के लिए बहुत ही बुरी खबर है। अब एग्जाम आपका 2022 में होने की संभावना है। तो bihar daroga pt exam के रिलेटेड जैसे ही कोई और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।